हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका nishu's idea में। मैं हूं निशु। होप कि आप सब अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूं toner कैसे लगाएं, toner kya hota Hai, toner lagane ka sahi tarika क्या है, सही समय क्या है, toner लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं एंड toner लगाते वक्त हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, toner हमें कैसे चूज़ करना चाहिए। सो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहे। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं toner kya hota Hai. तो toner हमारी स्किन को क्लीन बनाए रखने में, स्वस्थ बनाए रखने के लिए यूज़ किया जाने वाला एक कॉस्मेटिक है, एक, अ, स्किन केयर प्रोडक्ट है जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आइए जानते हैं toner हमें कैसे चूज़ करना चाहिए। हर एक स्किन टाइप के अनुसार toner अलग-अलग होते हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप जिसमें ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग गुण हो उस टाइप के toner यूज़ करें, जिसमें कि एलोवेरा हो उस टाइप के toner आपको यूज़ करना चाहिए, ये जिसमें कि ऑयल यूज़ किया हो। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ही, अ, ऑयली है तो यहाँ पे आप, अ, उस टाइप के toner यूज़ करें जिसमें कि, अ, एक्स्ट्रा ऑयल को एब्जॉर्ब करने का गुण पाया जाए, जो कि हमारे स्किन में से ऑयल को ईज़िली क्विकली एब्जॉर्ब करे, उस टाइप के toner यूज़ करें। अगर आपकी स्किन ज़्यादा ही सेंसिटिव है तो यहाँ पे आप उस टाइप के toner यूज़ करें जो कि, अ, नेचुरल हो, हर्बल हो, उसमें, अ, प्राकृतिक चीज़ों से बनाया हुआ हो, जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो आइए जानते हैं toner lagane ka sahi tarika क्या है एंड समय क्या है। सो toner हमें हमेशा क्लीन फेस पे ही अप्लाई करना चाहिए। सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करें। तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है क्लीन करने के लिए फेस वॉश, जो कि है हिमालय का प्यूरिफाइंग नीम फेस वॉश। ये हमें बहुत अच्छे से सूट करता है और एक्ने पिंपल्स को भी आने से रोकता है और बहुत अच्छे से स्किन को डीपली क्लीन करता है। ये हंड्रेड परसेंट सोप फ्री है, तो यहाँ पे आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। सो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो सबसे पहले आप फेस वॉश करें, एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से फेस को क्लीन करें एंड उसके बाद, अ, टॉवल से ड्राई कर लें एंड फिर आप toner इस्तेमाल करें। सो toner आप कई तरह से अप्लाई कर सकते हो। toner लगाने का पहला तरीका मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है बायोटेक का bio cucumber pore tightening toner, जो कि बहुत अच्छे से स्किन को डीपली क्लीन करता है, पोर को, जो हमारे स्किन पोर्स होते हैं उसको टाइट करता है, पीएच लेवल को बैलेंस करता है, हाइड्रेट रखता है। यहाँ पे यूज़ करने से पहले अच्छे से शेक कर ले एंड इसको आपको लेना है। toner यूज़ करना बहुत ही आसान है। अपने हथेली पे दो से चार ड्रॉप्स और फिर आपको अपने हथेली पे फैला लें एंड उसके बाद जस्ट इस तरह से अपने स्किन में इसे प्रेस करें और अच्छे से अप्लाई करें। आप इसे अपने नेक पे भी अप्लाई कर सकते हो और फिर आप इसे ड्राई होने दें। उसके बाद आप कोई भी अपना मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो या कोई भी अपना स्किन केयर प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो। सो, एक ये तरीका बहुत ही बेस्ट है जो कि मुझे यूज़ करना पसंद है। दूसरा, आप इसे इस तरह से कॉटन पे लेकर, कॉटन बॉल या कॉटन पैड पे लेके यूज़ कर सकते हो। ये तरीका भी बहुत ही बढ़िया है। इस तरह से आपको अपने फेस पे जेंटली वाइप करना है। ऐसे करने से जो भी आपके स्किन में डर्ट डस्ट होगा सारा क्लीन हो जाएगा एंड स्किन में बहुत अच्छे से ये toner एब्जॉर्ब होगा। तो ये तरीका भी बहुत ही सही है। सो, इस तरह से आप कॉटन बॉल या कॉटन पैड पे toner लेकर यूज़ कर सकते हो। toner लगाना हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। toner हमारे स्किन को डीपली क्लीन करता है एंड हाइड्रेट रखता है और जो हमारे स्किन पोर्स होते हैं उसको मिनिमाइज करता है एंड टाइट करने में हेल्प करता है, स्किन में ग्लो ऐड करता है। सो, यहाँ पे आप एक और तरीके से यूज़ कर सकते हो जो कि स्प्रे बॉटल में toner आता है। तो ये है गुड वाइब्स का हनी ग्लो toner जो कि काफ़ी अच्छा है। गुड वाइब्स के सारे toner बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसको पहले से शेक करें एंड इसको यूज़ करना और भी आसान है। आपको डायरेक्ट अपने स्किन पे इस तरह से स्प्रे करना है अपने आँखों को बचाते हुए एंड फिर आप इसे ईज़िली अपने स्किन में एब्जॉर्ब करवाएं इस तरह से फिंगर टिप की हेल्प से। फ्रेगरेंस बहुत ही बढ़िया है। सो, toner लगाने का आ, सही समय क्या है? तो जब आप अपना आ, फेस को वॉश करते हो या आप अपना नहा कर आते हो उस टाइम अपने क्लीन फेस पे toner लगाएं। अगर आप अपने हाथों का यूज़ कर रहे हैं तो आपके हाथ क्लीन होने चाहिए एंड फिर आप अपने स्किन पे toner बहुत अच्छे से अप्लाई करें। एंड दूसरा, आप रात को जब शाम को अपना स्किन केयर करते हो, जब अपने फेस को वॉश करते हो, उस टाइम आप अपने स्किन पे, ड्राई फेस पे, क्लीन फेस पे skin toner अप्लाई करें जो कि हमारे स्किन के लिए बहुत ही बेस्ट होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आप रेगुलर toner का इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत ही जल्द बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही बेनिफिट दिखाई देंगे। सो skin toner आप अपने स्किन केयर में ज़रूर शामिल करें। तो आइए जानते हैं toner लगाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। toner लगाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। toner हमारी स्किन को हेल्दी बनाए रखने में, डीपली क्लीन करने में हेल्प करता है। जो पोर्स होते हैं स्किन में उसको टाइट करने में, मिनिमाइज़ करने में हेल्प करता है। toner हमारे स्किन को हाइड्रेट रखता है, डिटॉक्सीफाई करता है। toner हमारे स्किन को हेल्दी ग्लोइंग बनाने में हेल्प करता है, जवां रखने में, लंबे समय तक स्वस्थ रखने में हेल्प करता है। सो toner को आप ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आपके फेस पे एक्ने हैं तो आप toner ज़रूर लगाएं, इससे आपके एक्ने पिंपल्स बहुत जल्द कम हो जाएंगे। सो toner लगाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, तो आप अपने स्किन केयर में इसे ज़रूर शामिल करें। और toner लगाते वक्त या ख़रीदते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो toner हमेशा ट्रस्टेड ब्रांड से ही ख़रीदने चाहिए। toner हमेशा अल्कोहल फ्री यूज़ करना चाहिए। toner हमेशा क्लीन फेस पे अप्लाई करना चाहिए एंड अच्छे से उसको ड्राई होने दें, उसके बाद मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना चाहिए। toner हमेशा अपने साफ़ हाथों से अप्लाई करने चाहिए। और लास्ट में एक और टिप्स देना चाहूँगी, अगर आप लंबे समय तक हेल्दी ग्लोइंग एंड जवां स्किन चाहते हो तो आप खूब सारा पानी पिए, हेल्दी डाइट ले, अच्छी नींद ले, एक्सरसाइज करें। इससे आपकी स्किन लंबे समय तक हेल्दी ग्लोइंग एंड खूबसूरत बनी रहेगी। सो ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट कीजिएगा। अगर अच्छी लगी हो तो Please like करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल बटन दबाकर ऑल पे सेट ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी न्यू वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। सो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you so much for watching, love you.